Welcome to my channel JK classes. तो आज की हमारी वीडियो में हम क्या करेंगे, how many faces does a polyhedron have if there has 45 edge and 30 vertices. अगर polyhedron के पास जो है 45 edge है और 30 vertices है तो उसके पास कितने फेसेस होंगे, आज हम इसे फाइंड करेंगे using a Euler formula. Euler formula को यूज़ करके। तो फर्स्ट हमारे पास गिवन क्या है, तो फर्स्ट हमारे पास जो है एज गिवन है कि एज हमारे पास कितनी है, 45 edge है और हमारे पास वर्टिसेस गिवन है कि वर्टिसेस हमारे पास कितने हैं, तो that is 30, 30 vertices है और 45 edge है। हमने क्या फाइंड करना है, फेसेस। किस फार्मूला को यूज़ करके, eular फार्मूला को यूज़ करके हमने क्या करना है, इसको फाइंड करना है। तो अब eular फार्मूला है क्या, that is face plus vertex is equal to edge plus two, edge plus two. तो मतलब कि फेस प्लस वर्टेक्स, फेस को जो है वर्टेक्स से साथ प्लस करना है जो कि इक्वल होगा एज को जो है हमने टू के साथ जो है प्लस करना है। तो अब इसको इस फॉर्म में हमने लिखना है जो हम हमारे पास गिवन है। फर्स्ट हमारे पास फेसेस जो है वो गिवन नहीं है, so I will put here F. तो हमने यहाँ पर एफ लगा दी। तो हमारे पास जो वर्टिसेस है वो कितने हैं, हमारे पास थर्टी वर्टिसेस जो है गिवन है, तो हमने वर्टिसेस की जगह थर्टी लिख दिया। देन हमारे पास जो एज है वो कितने गिवन है, फोर्टी फाइव। फोर्टी फाइव में हमने टू को क्या करना है, प्लस करना है। तो हमने आ, उसकी फॉर्म जो है वो बना ली है। देन हमने अब क्या करना है, अब हमने क्या करना है, फोर्टी फाइव को टू के साथ प्लस करना है। उसका आंसर कितना आ जाएगा, फोर्टी सेवन, और इस साइड में एफ प्लस थर्टी ही रहेगा। तो इस तरह इसका जो है आंसर है वो आ जाएगा। उसके बाद हमने क्या करना है, उसके बाद हमारे पास जो एफ है वो इक्वल टू हो जाएगी थर्टी के, वो थर्टी के इक्वल हो जाएगी, और ये फोर्टी फाइव इस साइड जो है वो प्लस है, अगर हम उसे इस साइड लाएंगे तो देन वो माइनस में हो जाएगा। इस तरह की ये फॉर्म जो है वो बन जाएगी। तो देन इसका जो आंसर है वो क्या आएगा, तो फोर्टी सेवन में से अगर हमने थर्टी को माइनस कर दिया तो इसका आंसर जो आएगा वो आएगा सेवनटीन। मतलब कि हमारे पास कितने फेसेस है polyhedron के पास, सेवनटीन फेसेस faces है। So that is the answer. तो मे बी आप सबको ये समझ लग गया होगा। सो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर आपको कुछ नहीं समझ लगा तो कमेंट करके आप ज़रूर पूछ लेना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी ज़रूर ऑन कर देना। Thanks for watching.